नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रचा सिंह। चुनाव होते हैं, परिणाम के आते ही जीतने वाला उम्मीदवार अपने पद के साथ काम में लग जाता है, पर हाँ, पहले जैसी मेहनत और सुनवाई वो नेता चुनाव के समय करते थे वो अब दूर की बात हो जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ चुनाव हारने वाले नेता जनता से बड़ी दूरी बना लेते हैं। अमूमन ऐसा होता है, पर एक नेता ऐसे भी हैं जो हारने के बाद भी जनसंपर्क में लगे हुए हैं और जनता के लिए काम करते नजर आ रहे हैं। ऐसे ही एक जुझारू बसपा नेता आलोक कुशवाहा ने CNEWS BHARAT से क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनवाते हैं।
चुनाव होते हैं, चुनाव के परिणाम आते हैं, हार जीत चलती रहती है। हमने लगातार देखा है जब भी चुनाव होते हैं उसके परिणाम आने के बाद जो जीतता है वो तो यहाँ पर कुर्सी पे काबिज होकर काम शुरू कर देता है, पर जो हारता है, हमने अमूमन देखा है कि वो जो धरातल होता है उससे अचानक उसकी जो मौजूदगी होती है वो ख़त्म हो जाती है। यानी चुनाव के समय ही सक्रिय रहना, यही फिलहाल राजनीतिक चलन है। पर हमने तमाम ऐसे लोग भी देखे हैं जो चुनाव अगर नहीं भी जीत पाते हैं तब भी उनका झुकाव जनता के प्रति रहता है और वो अनवरत जनता की सेवा करने का जो उनका संकल्प होता है उसको पूरा करते रहते हैं। अभी हाल में ही लखनऊ की पूर्वी विधानसभा पर चुनाव हुआ, वहाँ पर बसपा उम्मीदवार जो आलोक कुशवाहा थे वो जीते नहीं और उसके बावजूद हमने देखा वो पहले की तरह अब भी अनवरत काम करते नजर आ रहा है। आज भी उनका वही रूटीन है, वही तरीका है और वही उसी व्यवस्था के तहत वो लोगों पास जाते हैं, मिलते हैं, उनकी समस्याओं का निराकरण करते हैं और तमाम बड़े-बड़े मुद्दों पर वो अपनी राय भी रखते हैं और साथ ही साथ वो अपनी पार्टी को भी बूथ स्तर तक, नीचे स्तर तक मजबूत करने के लिए, उत्साह बढ़ाने के लिए लगातार काम भी कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि अब क्या देखते हैं, एहसास क्या होता है और कौन-कौन से काम अभी हाल में ही आपके द्वारा किए गए।
नमस्कार साथियों, चुनाव लड़ना तो एक संवैधानिक प्रक्रिया है, चुनाव में जीत हार लगी रहती है। मैं चुनाव जीतने का नहीं लड़ा जाता, लड़ा जाता है जनता की सेवा के लिए। उसको कुछ हद तक तो बिना जीते भी सेवा की जा सकती है। हाँ, जीतने के बाद तो कुछ संवैधानिक पद मिले जिससे मैं अधिकार दिला सकता हूँ, लेकिन लड़ाई तो लड़ सकता हूँ हारने पर भी। मैं हमेशा आप लोगों के संघर्ष के लिए प्रयासरत रहूँगा, ये मेरा पहले भी वादा था और आज भी है। हमने चुनाव के बाद लोगों के साथ मिलके कई जगह वृक्षारोपण के कार्यक्रम कराए। आज भी अभी कुकरैल पुल पे जब पंत नगर, अबरार नगर, इन सब जगहों पे टूटने की बात आई, उस मुद्दे पे हम लोगों ने विरोधपूर्वक आवाज़ उठाई। माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस पर संज्ञान लिया और उसको रुकवा दिया। इसके लिए मैं उनको बधाई भी देता हूं और यहाँ की जनता को बहुत बहुत आभार देता हूं, बधाई देता हूं कि वो बच गए।
बाकी यहाँ पे अभी भी नाले सीवर, एक बरसात में तो एक ही बार बरसात हुई इसके अंदर पूरी कलई खुल गई, नगर निगम से लेकर सचिवालय तक डूब गया। तो शहर की हम क्या बात करें, अभी इस पर काम करना बहुत बाकी है। साथियों, हमने पार्टी से ये कहा था कि विधानसभा जो भी टीमें हैं मंडल वाइज मीटिंग करवा करके टीमें बनाई जाएं। तो अभी पार्टी के मंडल अध्यक्ष ने हम लोगों की विधानसभा जोन की सभी टीमें बना दी हैं, जिसमें मुझे पूरी विधानसभा का प्रभारी का दायित्व सौंपा है। मैं पूर्वी विधानसभा के बूथ स्तर तक की संगठित टीम को संगठित करके मजबूती के साथ अपनी टीम को पुनः खड़ा करूंगा, ताकि वो आगामी आने वाले चुनाव में पूरी तरीके से तैयार हो और लड़ाई में हिस्सा ले सके।
आपने कहा टीम को खड़ा करूंगा, प्रभारी आपको बनाया गया है, पर जिस तरह से हाल ही की स्थिति है बहुजन समाज पार्टी की, कैसे उत्साह फूकेंगे? क्या आपने योजना बनाई है जिसके लिए आप काम कर रहे हैं?
देखिए, दो तरीके होते हैं। एक तो होता है गठबंधन पार्टी से, गठबंधन टूट भी सकता है, कुछ भी। एक होता है आपसी संबंध। जैसे इसके पहले भी 2007 में जब बसपा आई थी तो उसका किसी से गठबंधन नहीं था, किसी पार्टी से गठबंधन नहीं था, उनका एक था सामाजिक गठबंधन। हम फिर उसी सामाजिक गठबंधन की ओर चलेंगे जो इस समय खंड खंड हो चुका है। सभी समाज के लोगों को एक साथ एकजुट करेंगे, किसी का वो नहीं, सभी समाज के लोगों की भावनाएं हैं और सबके कुछ ना कुछ कार्य हैं। सभी लोग यहाँ रहते हैं, सबको कुछ दुख है, तकलीफ है, उनका निराकरण करेंगे। हमें किसी जाति का, किसी विशेष व्यक्तिगत का कार्य करने की वो नहीं है। तो जब हम सामाजिक गठबंधन बनाएंगे तो उसको तोड़ने वाला कोई नहीं है। हम सपा से गठबंधन करें, इंडी गठबंधन करें, हो सकता है वहाँ पर कुछ शर्तें हों। सामाजिक गठबंधन में कोई शर्तें नहीं होती। हम उसी सामाजिक गठबंधन को मजबूत करके पुनः वापस बसपा को सत्ता में लाना चाहते हैं।
आपका जो अभी हम रूटीन से जानते हैं, सुना है कि अभी भी सुबह सुबह जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, उनकी समस्याओं के लिए अभी भी लोग आपसे मिलने भी आते हैं, कैसा महसूस होता है?
अभी भी भाई रूटीन वर्क सुबह टहलने का तो है ही है। सुबह टहलता हूँ, लोग मिलते हैं। एक बार इलेक्शन चुनाव लड़ने के बाद लोग अपने आप मेरे पास आते हैं, उनके जो समस्याएं होती हैं उनको मैं सुन करके जितना हो सकता है डीएम के मार्फत से या नगर निगम के मार्फत से मैं पत्राचार करके उनको अवगत कराता हूँ। उनको दो तीन बार फ़ोन करता हूँ, जो हो सकता है वो करवा लेता हूँ, बाकी फिर आने पे देखा जाएगा।
आप अखिल भारतीय कुशवाहा महासभा के अध्यक्ष भी हैं। अभी हाल में ही आपके द्वारा जो गरीब छात्र हैं उनको पढ़ाने के लिए एक स्कीम भी लॉन्च की गई।
नहीं, वो जो स्कीम है वो सिर्फ कुशवाहा महासभा के लोगों के लिए नहीं है, वो समाज के सभी गरीब वर्गों के लिए है। समाज के किसी भी तबके का व्यक्ति जिसके पास आर्थिक संपन्नता नहीं है, इंटर पास कर चुका है या ग्रेजुएशन कर चुका है, उसको आईएएस, आईपीएस, पीसीएस इन सब की तैयारी के लिए आर्थिक सहयोग चाहिए, तो उससे हमारी ये स्कीम निकली है कि एक आईएएस इंफ्रा कोचिंग है, जिसमें कि आपको मैं लेटर पैड पर लिख के दूंगा, तो वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी पाँच हज़ार रुपये उनकी मिनिमम है, और वैसे उनकी फ़ीस अठारह हज़ार है, लेकिन कुशवाहा महासभा के ज़रिए आपसे पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस रजिस्ट्रेशन लेंगे।
जी। जी। जी।
चार साल पाँच साल जब तक आप चाहेंगे तब तक आपकी ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, मॉक टेस्ट आएंगे, जिससे कि आप अपने ज्ञान का वर्धन करके I S P C S की परीक्षा को पास कर सकते हैं। और उसके इसके अतिरिक्त आपसे कोई फीस नहीं ली जाएगी। बाकी महासभा द्वारा उनसे हमारा एक करार हुआ है, उसके तहत उनको एक समुचित फीस दे दी जाएगी, जो किसी आपके द्वारा नहीं ली जाएगी।
पूर्वी की बात करते हैं और पूर्वी की लगातार काम कर रहे हैं, पूर्वी की जनता को क्या कहेंगे, क्योंकि आज चुनाव नहीं है, चुनाव में बहुत समय बाकी है, पर आप चूंकि लगातार समाज सेवा कर रहे हैं, लगातार जुड़े हुए हैं, क्या संदेश देंगे?
मैं पूर्वी की जनता का दिल जीतना चाहता हूँ, चुनाव जीतना तो बात की चीज़ है। उनका दिल जीत लेंगे, उनके दिल में राज करेंगे, हम समझिए प्रदेश पर राज कर लेंगे, ये मान के चलता हूँ।
तो ये थे हमारे साथ बसपा नेता आलोक कुशवाहा। उन्होंने कहा कि हम लगातार समाज सेवा करते हैं, उसका पीछे कारण सिर्फ एक है कि हम चुनाव जीतने के लिए सत्ता में नहीं आ रहे हैं, ना ही हमको चुनाव जीतने का कोई शौक है। का कहना है हम केवल सेवा करना चाहते हैं, चाहे वो जीत के हो चाहे हार के हो। हाँ, अगर जीतेंगे तो अधिकारों के लिए अच्छी तरह से लड़ पाएंगे। उन्होंने यह भी ये भी कहा कि पूर्वी की जनता का दिल जीतना चाहते हैं और फिलहाल यही इनका संकल्प है और लगातार समाज सेवा के माध्यम से अपनी जनता को तमाम तरह की सुविधाओं को उपलब्ध कराने का प्रयास भी करते नजर आ रहे हैं। आने वाले समय में क्या होगा, किस तरह बेहतर होगा, वो फिलहाल भविष्य के गर्भ में निहित है। पर एक बात तो स्पष्ट है, जब कोई काम लगातार होता है तो उसका परिणाम हमेशा अच्छा ही आता है। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।